जय श्री कृष्णा। आइए जानते हैं Kartik Purnima kab hai. जाने स्नान, दान व पूजन का शुभ मुहूर्त और deepdan का महत्व। कार्तिक पूर्णिमा इस साल 8 नवंबर को है। कार्तिक मास को सभी महीनों में बेहद शुभ व फलदायी माना गया है। मान्यता है कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन पवित्र नदी में स्नान व दान करने से इस पूरे महीने किए गए पूजा पाठ के बराबर फल मिलता है। कार्तिक महीना भगवान विष्णु को अति प्रिय है। कार्तिक पूर्णिमा को देव दीपावली के नाम से जाना जाता है। मान्यता है कि कार्तिक मास में भगवान विष्णु ने मत्स्य अवतार लिया था। कार्तिक पूर्णिमा का शुभ मुहूर्त एवं महत्व आइए जानते हैं। पूर्णिमा तिथि 7 नवंबर 2022 को शाम चार बजकर पंद्रह मिनट पर शुरू होगी, जो कि 8 नवंबर को शाम चार बजकर इकतीस मिनट पर समाप्त होगी। पूर्णिमा तिथि के दिन स्नान का शुभ मुहूर्त शाम चार बजकर इकतीस मिनट तक है। दान करने का शुभ समय 8 नवंबर को सूर्यास्त से पहले तक है। आइए जानते हैं कार्तिक पूर्णिमा का महत्व। कार्तिक पूर्णिमा को त्रिपुरी पूर्णिमा भी कहा जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन भगवान शिव ने त्रिपुरासुर का वध किया था। त्रिपुरासुर के वध से प्रसन्न होकर देवताओं ने काशी में दिए जलाए थे, इसलिए इसे देव दीपावली कहा जाता है। कार्तिक पूर्णिमा पर नदी में स्नान का महत्व। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार कार्तिक पूर्णिमा के दिन पवित्र नदी में स्नान करने से व्यक्ति को पापों से मुक्ति मिल जाती है। मान्यता है कि इस दिन स्वर्ग से देवतागण भी आकर गंगा में स्नान करते हैं, इसलिए कार्तिक पूर्णिमा के दिन गंगा स्नान जरूर करना चाहिए। अगर आपका गंगा स्नान के लिए जाना संभव नहीं है तो घर पर ही पवित्र जल में गंगा जल मिलाकर स्नान किया जा सकता है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन प्रदोष काल में किसी नदी या तालाब में दीपदान करने का विशेष महत्व है। इस दिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त में किसी नदी या तालाब में दीपक प्रज्वलित करें। मान्यता है कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन दीपदान करने से घर में खुशहाली व सुख समृद्धि आती है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन पूरे घर की साफ सफाई करें, घर को गंदा ना रखें। मान्यता अनुसार ऐसा करने से घर में धन की देवी माँ लक्ष्मी जी घर में प्रवेश करती हैं। कार्तिक पूर्णिमा के दिन अपने घर को पुष्पमाला से सजाएं। घर के मुख्य द्वार में स्वास्तिक चिन्ह बनाएं। इस दिन भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की पूजा करें। इस विशेष दिन चावल, चीनी और दूध का दान करें। थोड़ी मात्रा में चावल, चीनी और दूध को नदी में बहाना भी शुभ माना जाता है। इस दिन चांद के दर्शन जरूर करें। कार्तिक पूर्णिमा के दिन दीप दान करें। मान्यता अनुसार इस दिन गौदान किया जाना चाहिए। इससे अनंत पुण्यदायी फल प्राप्त होते हैं। कार्तिक पूर्णिमा के दिन घर में दीप जलाएं। इससे घर की सभी परेशानियां दूर हो जाती हैं। कार्तिक पूर्णिमा के दिन कुछ कार्य करने से बचना चाहिए, जैसे इस दिन में नमक से पूरी तरह बचना चाहिए। इस दिन मांसाहारी भोजन नहीं करना चाहिए। शराब या किसी भी नशीले पदार्थ का सेवन नहीं करना चाहिए। अपना घर बिल्कुल भी गंदा नहीं रखना चाहिए। किसी के प्रति मन में द्वेष की भावना नहीं रखनी चाहिए।